भाई और भेनों, 21 सदी के भारत की जरुरत 20 सदी के तौर तरीकों से पूरी नहीं हो सकती है और इसलिए रेलवे में नए सिरे से रिफॉर्म की जरुरत थी हमने रेलवे को सिर्फ एक सर्वीस के तौर पर नहीं, बलकि एक एसेट के तौर पर विख्सित करने के लिए काम शुरू किया आज इसके प्रणाम देखने को मिल रहे हैं आज भारतिये रेलवे की पैचान उसकी साख बदलने लगी है आज भारतिये रेल में सुविधा भी बढ़ी है, स्वच्छता भी बढ़ी है, सुरक्षा भी बढ़ी है और स्पीड भी बढ़ी है चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर का मॉडनाइजेशन या नई आधुनिक ट्रेन हो इस तरह के कितने ही प्रयास ट्रेनों की स्पीड को बढ़ाने के लिए किये जा रहे हैं आने वाले दिनों में जैसे ही डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर सुरू हो जाएगे ट्रेनों की स्पीड और बढ़ेगी तेजस और बंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेने तो हमारे ट्रेक पर चलने भी लगी है आज ये ट्रेने यात्रियों को एक नया और अध्भूत अनुभव दे रही हैं विश्ट्राडॉम कोचेश का वीडियो भी आपने सोचल मीडिया पर जरूर देखा होगा जो लोग स्टेची अफ यूनिटी गए होंगे उन्होंने इसका लाब भी लिया होगा ये कोचेश इज एंड फील अब जर्नी को एक नए आयाम पर पहुंचाते हैं ट्रेल में चलने वाले सभी लोग अब ये भी अनुवो कर रहे हैं कि हमारी ट्रेने हमारे प्लेटफरम्स और हमारे ट्रेक्स पहले से कितनी साफ रहने लगे हैं इसमें बहुत बड़ा योगदान उन दो लाग से जादा बायो टॉयलेट्स का भी है जो कोचेश में इस्टॉल किये गए हैं इसी तरह आज देश भर में प्रमूख रेल्वे स्टेशनों का आधिवकर आधुनी करण किया जा रहा है टियर टू और टियर त्री शहरों के रेल्वे स्टेशन भी अब वाई फाई सुविदा से लेस हो रहे हैं सुरक्षा के दर्स्रीकौर से भी देखें तो ब्रॉड गेज पर अन्मेंड रेल्वे क्रॉसिंग्स को पुरी तरह से खत्म कर दिया गया है कभी भीशन हाथसों और अव्यवस्ता की शिकायतों के लिए मिडिया में च्छाई रहने वाली भारतिय रेल आज पॉजिटिविटी लेकर आती है आज भारतिय रेल को दुनिया के आधुनिक्तम नेटवर्क और मेगा प्रोजेस के लिए चर्चा में स्थान मिलता है आज भारतिय रेल को देखने का अनुभव और नजरिया दोनों बदल रहे और मैं गर्व से कहूंगा कि आज के ये प्रोजेक्ट भारतिय रेल के इसी नए अवतार की जाकी है